नमस्कार दोस्तों, RO TECHNICAL XPERTS में मैं अरुण भारद्वाज आपका स्वागत करता हूँ। कहते हैं अधूरा ज्ञान हमेशा नुकसानदायक ही होता है। तो ये आज की जो हमारी वीडियो है उसमें यही हमारा टॉपिक रहेगा कि ये वर्ड मैं किस लिए यूज़ कर रहा हूँ। एक्चुअली क्या है कि हमारे पास एक हमारे पुराने क्लाइंट है, उनका हमारे पास फ़ोन आया कि आ, हमें RO का जो है जगह चेंज करवानी है और जहाँ हमारा RO लगा हुआ है उसकी जगह हमें गीज़र फिट करवाना है और RO की कहीं और फिटिंग करवानी है। तो हमारे यहाँ से उन्हें नॉर्मल सा चार्ज बताया गया, तो उन्हें शायद वो चार्ज वगैरह पसंद नहीं आए होंगे या कोई भी रीज़न रहा होगा। तो उन्होंने अपने सोसाइटी के ही किसी प्लम्बर के थ्रू वो गीज़र वगैरह फिट करवाया और RO का स्पेस चेंज करवा लिया। लेकिन यहाँ एक कमी रही, वो कमी क्या रही, जा, जब आज हमारे पास कंप्लेंट आई, अब क्योंकि RO जो था अंडर वारंटी था, अभी आठ दस महीने हुए थे, तो दो तीन दिन पहले उन्होंने हमारे यहाँ कंप्लेंट की जी आ, हमने स्पेस तो चेंज करवा लिया है लेकिन RO में पानी नहीं आ रहा है। अब बात समझ में नहीं आती कि भाई RO में पानी क्यों नहीं आ रहा और दो तीन दिन तक पहले पानी आ रहा था और स्पेस चेंज करवा लिया तो उसके बाद पानी क्यों नहीं आया। तो जब हमारे यहाँ से सर्विस इंजीनियर और technician अगर गए तो वहाँ जाके उन्होंने देखा कि जो प्लम्बर जो था उसने पानी के connection उल्टे किए हुए थे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे RO में एक इन होता है और एक out होता है, मतलब एक इन मतलब पानी जो जाएगा, जो पानी का सोर्स हमारे RO में जाएगा फिल्टर के लिए, और एक out रहता है जहां से हमारा ड्रेन पानी बाहर निकलेगा। तो वहाँ connection उन्होंने क्या कर दिए थे, शायद उन्हें ज्ञान नहीं था, जो प्लम्बर भाई थे, अब उन्हें वो कुछ सस्ता पड़ा होगा लेकिन अब उसका नुकसान उन्हें भुगतना पड़ा है। अब उन्होंने क्या किया था कि जो इन वाला पॉइंट था उसे इन में लगा दिया था और इनको out में ऐसा कुछ कर दिया था। हमारे मतलब जो technician है उन्होंने उसकी क्लिप बना के, मतलब एक वीडियो बना के मेरे को सेंड की। तो मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ भी ये मैं एक्सपीरियंस शेयर कर, शेयर करता हूँ। तो भैया मैं यहाँ यही बताना चाहूँगा कि ठीक है नॉर्मल सा चार्ज ज़रूर होता है, लेकिन कभी भी अगर आप RO अपना इंस्टॉल करवा रहे हो तो किसी एक्सपर्ट बंदे से ही करवाए, या अगर कभी भी कोई RO का काम करवाना है तो जिसे दो चार साल का एक्सपीरियंस हो, कम से कम इतनी इतनी नॉलेज ज़रूर हो कि भाई पानी के connection हमें करने कैसे चाहिए, उसी से आप रिपेयर वगैरह करवाओ RO। और RO क्या, कोई भी चीज़ अगर आप रिपेयर करवाते हो जिसको थोड़ा ज्ञान हो उस मशीनरी के बारे में, उसी से आप ये टच करवाइए। अदरवाइज वो है कि थोड़ा बचाने के चक्कर में आपको दस गुना ज़्यादा देना पड़ जाता है, पाँच गुना ज़्यादा भी कई बार देना पड़ जाता है। तो मैं आगे आपको क्लिप दिखाता हूँ, तो आप देखिएगा किस टाइप से उन्होंने कुछ connection गलत करवा लिए थे प्लम्बर से और उसकी वजह से शायद ओ, उनके RO में पानी नहीं आया या मेम्ब्रेन चोक हो गई या वाट जो भी था। मैं अभी आपको आगे दिखाता हूँ क्लिप। तो ये देखिए, ये पानी का सोर्स ये है, यहाँ से पानी का connection लिया गया है, RO के लिए लिया हुआ था। अब इसमें क्या किया गया है, ये पानी का जो connection आ रहा है इसमें शायद आप ये देखिए, ये देखिए इसमें ये एफआर लगा दिया गया है।
अब इसमें जबकि एफ़ की इसमें ज़रूरत नहीं होती एफ़ की ज़रूरत होती है हमारे ड्रेन वाले pipe के अंदर। और जब RO में पानी जाएगा ही नहीं थोड़ा थोड़ा जाएगा और भरने में आठ आठ दस दस घंटे लगेंगे तो भैया उसके कहते हैं कहीं ना कहीं हमारे RO ओवर हीटिंग करेगा। ओवर हीट करने के कारण उसका एस भी ख़राब हो सकता है, उसका एस भी ख़राब हो सकता है। तो ये देखिए, इसमें बोतल में connection जा रहा है और बोतल के बाद हमारा RO यूनिट में जा रहा है। लेकिन जो ड्रेन pipe आ रहा है, आप देखेंगे अभी, ये देखिए, ये बोतल से हमारा प्री फ़िल्टर से RO यूनिट में चला गया। लेकिन अब जो ड्रेन पानी आ रहा है, ड्रेन पानी से एफ हटा दिया गया है। जबकि ड्रेन पानी में जब तक एफ लगेगा नहीं तो पानी कहाँ से आएगा? और अगर थोड़ा बहुत आ भी रहा होगा तो वो भरने में ज़्यादा टाइम लग रहा होगा हमारे RO में। तो यही कारण रहा होगा कि शायद इसका मेम्ब्रेन भी ख़राब हो गया होगा, इसका एस एम पी एस भी हो सकता है कि ख़राब हो गया, या अडेप्टर वगैरह जो भी रहता है इसका। तो इस टाइप से अब ये सही connection कर दिए और एफ़ आर आप देख रहे हैं हमने ड्रेन pipe में जो लगा दिया हमारे जो technician भाई थे उन्होंने। तो अब ये सही प्रॉपर वे में connection कर दिए, ये इन हो गया और out से ये ये हमारा ड्रेन का pipe हो गया। ये अब नीचे आ गया इधर ड्रोर में से और ये एफ़ आर लगा दिया। एफ़ आर यहाँ लगाना होता है ड्रेन pipe में, प्योर वाले में अगर लगा देंगे तो पानी का फ्लो ही नहीं जाएगा आगे, और थोड़ा थोड़ा जो फ्लो जाएगा वो RO टैंक भरने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसलिए ये गलती आपको कभी नहीं करनी है, ध्यान रखना है आपको।
किस टाइप से कई उल्टे connection किए थे जिसकी वजह से शायद उनका कुछ RO का मेम्ब्रेन या कोई एक आधा पार्ट वगैरह ख़राब हो गया था। तो इसलिए मैं यहाँ यही कहना चाहूँगा भैया कभी भी आ, मैं अपने सिर्फ RO की ही बात करूँगा, कभी भी RO टच करवाओ तो XPERTS बंदे से ही रिपेयर करवाओ या फिटिंग वगैरह करो। ठीक है, थोड़ा बहुत चार्ज ज़रूर देना पड़ जाता है या हो सकता है सौ पचास रुपये आपको महंगा ज़रूर पड़ता हो, लेकिन कम से कम ये तो है कि हाँ भी हमारे RO की फिटिंग सही से हो गई है और अंदर कोई मेजर पार्ट्स वगैरह डैमेज नहीं होंगे। बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.